जिउतिया पर्व हो गया, यहाँ पे कोई उपवास हो गया, यहाँ पे छठ पूजा हो गया, ये सभी पर्व जो गंगा घाट पर जाकर किया जाता है। यहाँ पे देखिए ये टर्मिनेट हो रही है। तो एक्चुअली देखिए सबसे पहले मैं गंगा मैया का आशीर्वाद ले लेता हूँ। जय हो गंगा मैया, आशीर्वाद दीजिए मुझे। यहाँ पे लिखा हुआ है प्रसाद दास सेन स्नान घाट। Hello everyone, welcome to our channel. और इस ब्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगा chinsurah में बसा प्रसाद दास सेन घाट, जहां पे छठ पूजा भी होता है और ये chinsurah फेरी घाट के बिल्कुल करीब है। तो चलिए आज इस ब्लॉग को शुरू करते हैं। अगर आप इस जगह से बिलोंग करते हैं नैहाटी chinsurah से, तो इस चैनल को Subscribe ज़रूर से ज़रूर करिए और Instagram और Facebook पेज को ज़रूर से ज़रूर फॉलो कीजिएगा। चलिए इस ब्लॉग को शुरू करते हैं। आने वाले ब्लॉग में मैं आपको नैहाटी chinsurah फेरी घाट को भी क्रॉस करके दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले गंगा नदी में वो नज़ारा दिखाना चाहता हूँ जो सभी लोग देखने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो लॉन्च घाट है, जो नाव जा रही है, वो नाव जो नैहाटी उस पार जो नैहाटी लॉन्च घाट फेरी घाट है वो नैहाटी जा रही है। और ये जो नाव आपको दिखा दे दिखाई दे रही है, ये इस पार आ रही है, मीन्स chinsurah फेरी घाट पे आ रही है। तो ये दृश्य देखकर आपको कैसा लगा? अगर पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। और चलिए इस घाट को हम अब हम लोग देखते हैं कि इस घाट पे क्या-क्या है। तो ये देखिए, यहाँ पे जो आप इस फूल पत्ते को देख रहे हैं, मतलब यहाँ पे पूजा होती है, जैसे जिउतिया पर्व हो गया, यहाँ पे कोई उपवास हो गया, यहाँ पे छठ पूजा हो गया, ये सभी पर्व जो गंगा घाट पर जाकर किया जाता है वहाँ पर होती है, यहाँ पर भी होती है। देखिए यहाँ पे लोग, कुछ लोग आकर घूम भी रहे हैं और कुछ लोग गंगा जल का पानी लेने, गंगा जी का पानी लेकर जाने के लिए भी आ रहे हैं। और वो जो लॉन्च घाट आप देख रहे हैं, वो लॉन्च घाट जो है अभी ये chinsurah फेरी घाट जो है वहाँ पर ये अभी टर्मिनेट करेगी, फिर ये नैहाटी लॉन्च घाट जाएगी। अगला वीडियो इसके ऊपर आने वाला है आ, कि जिसमें मैं दिखाऊंगा कि नैहाटी लॉन्च घाट से, ये chinsurah से नैहाटी लॉन्च घाट जाऊंगा, आपको बहुत मज़ा आएगा, बीच में बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो नैहाटी chinsurah वाले जो भी हो कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक कर देना। तो यहाँ पे देखिए ये टर्मिनेट हो रही है। तो एक्चुअली देखिए ये चीज़ें देखने में बहुत मज़ा आता है, जो कि आप तो यहाँ आकर नहीं देख सकते, लेकिन आपके लिए ये काम मैं कर रहा हूँ, इसीलिए आप मेरे मेहनत को ज़रूर Subscribe कीजिए। वहाँ पे देखिए दोनों नावें जो है टाइम पर अपनी पोजीशन पर जा चुकी है और यहाँ पे जा चुकी है, वो नैहाटी फेरी घाट में चली गई है और ये chinsurah फेरी घाट में चली गई है। चलिए अब इस घाट के बारे में बात करते हैं। इसका नाम है प्रसाद दास सेन स्नान घाट, इसका नाम है, जो कि chinsurah फेरी घाट से बिल्कुल करीब है, दो मिनट भी नहीं लगेगा आपको आने में, इतना सामने। तो चलिए सबसे पहले मैं गंगा मैया का आशीर्वाद ले लेता हूँ। जय हो गंगा मैया, आशीर्वाद दीजिए मुझे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने गंगा माँ को छू कर आशीर्वाद ले लिया है। तो आप भी जब भी आए ज़रूर छू कर आशीर्वाद ले ले। गंगा नदी में गंदगी ना फैलाए, जो यहाँ गंदगियाँ फैली है ये कूड़ादान नहीं है, ये हमारे देश की संपत्ति है। ये हमारे देश की संपत्ति है, तो इसकी रक्षा करना हम सभी का पावन धर्म है। तो चलिए इस ब्लॉग में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में चलिए हम इस घाट के सीढ़ियों पर चढ़ रहे हैं। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, मैं आपको इस घाट का नाम और बोर्ड दिखा दे रहा हूँ। यहाँ देखिए काली माँ का यहाँ पे एक फ़ोटो लगा हुआ है और मैं इसको जूम करता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्रसाद दास सेन स्नान घाट, जो chinsurah में बड़ो बाजार निवासी थे उन्हीं के नाम पे ये घाट का नाम रखा गया है। तो चलिए मैं इसका बाहरी लुक दिखाता हूँ। तो ये देखिए बाहरी लुक क्या है, बहुत ही पुराने ज़माने का लग रहा है, क्योंकि इनका इस्टेब्लिश जो ये तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में है, तो आप समझ सकते हो कितने साल पुराना है और इस वजह से ये इतना पुराना लग रहा है, इसका मेंटेनेंस उतना अच्छा नहीं होता है। तो इधर का जो रास्ता आप देख रहे हैं, ये जो रास्ता है तो ये आपका chinsurah फेरी घाट के तरफ जाता है, ये जहाँ पे ये कार लगी हुई है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं chinsurah फेरी घाट के तरफ और आपको वो भी मैं दिखा देता हूँ रास्ते में। और पीछे का जो रास्ता गया है वो आपका हुगली घाट रेलवे स्टेशन की ओर चला जाता है। तो मैं आपको गाइड भी कर दे रहा हूँ कौन से रास्ता किस तरफ जाती है। तो सामने देखिए अगर कोई chinsurah फेरी घाट आते हैं तो उनका अगर कोई इमरजेंसी, अगर कोई लेडीज़ हो या जेंट्स हो और अगर उनको बाथरूम वगैरह लगता है तो ये आप देख सकते हो राइट साइड में जेंट्स लेडीज़ बाथरूम है, तो आप यहाँ पे आ सकते हो। और यहाँ पे गैरेज है जहाँ पे बाइक साइकिल को जमा करने को आप कर सकते हो। ये भी आप देख लो, ये chinsurah फेरी घाट के बिल्कुल करीब है। तो आप देखिए मुझे कि उस घाट से chinsurah फेरी घाट जाने में कितना समय लग रहा है, आप खुद भी देख लीजिए, दो मिनट से भी कम का समय लगेगा। और हम लोग वहाँ पे आ चुके हैं, ये हनुमान मंदिर है यहीं पर। और यहाँ पे देखिए ये जो आप देख रहे हैं ये सीधा रास्ता आपको जो है chinsurah स्टेशन घड़ी मोड़ ये जगह ले जाएगा। और ये सामने जो देख रहे हैं माधवी, ये पोस्टर लगा, ये chinsurah फेरी घाट है। इसी के अंदर मैं चलकर आपको आ, ये ब्लॉग वो भी बनाऊंगा और वो अगले वीडियो में बन जाएगी, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जो कि इस वीडियो को देख पाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Subscribe please.